हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अभी तक आपने बिजली की दुकान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले नई लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं एक स्टैंडिंग फैन। यह जो पंखा है, यह डीसी करंट वाला पंखा है। इसका जो बिजली का खर्च होता है वह लगभग ना के बराबर ही होता है। इस पंखे को हम सीधे Battery के द्वारा चला सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको यह जो पंखा इसको किस तरह से हम चलाएंगे और Battery के साथ में आपको यह चलाकर भी दिखाने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यह जो पंखा है स्टैंडिंग वाला, यह किस तरह का है। तो सामने की तरफ आप देखेंगे ये पंखा आपके सामने रखा हुआ है। सामने की तरफ आगे की तरफ आपको जाली दिखाई देगी। जाली इसलिए लगाई जाती ताकि किसी की जो उंगली वगैरह होती है वह अंदर की तरफ ना जाए। सामने जाली है यह वाइट कलर की। आगे देखेंगे लवली नाम लिखा हुआ है। Solar fan नीचे लिखा हुआ है 12 volt DC current. Double ball bearing इसके अंदर लगाए हुए हैं। इस पंखे के नीचे की तरफ आप देखेंगे ये इसका बेस होता है इस पंखे को रखने के लिए। आप इस पंखे को कहीं पर भी चक्कर आसानी से रख सकते हैं। साइड से आपको दिखा देता हूँ, इस तरह का इसका लुक रहता है। इस पंखे के पीछे की तरफ आप देखेंगे आप यहाँ पर भी जाली लगी हुई है। इस पंखे के ऊपर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर एक स्विच लगा होता है। यहाँ पर स्विच देख सकते हैं, एक स्पीड का बीच में ऑफ का है, दूसरी साइड आप देखेंगे यहाँ पर दो स्पीड के पर हो जाता पंखा, तो दो ही स्पीड इस पंखे की है। इस स्विच के नीचे आप देखेंगे यहाँ पर इस पंखे की मोटर लगी होती है, यह डीसी वाली मोटर इसके अंदर लगी होती है। इस पंखे को लेफ्ट और राइट साइड घुमाकर इसको सेट करना चाहते हैं तो भी हम आसानी से कर सकते हैं। एक लॉक होता है, इसको आपको खोल देना है। यदि इसकी जो हाइट है उसको आपको बढ़ाना हो तो भी हम बढ़ा सकते हैं। इस तरह इसके लॉक को खोलकर इसको हम ऊपर की तरफ चक सकते हैं और इसका जो लॉक होता है उसको वापस इसको हम लॉक कर देंगे तो उसके बाद में वहीं पर यह पंखे की जो हाइट है वहीं पर रुक जाएगी। तो यह इसका लॉक होता है, इसको हमें टाइट करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। इस पंखे के साथ में दो वायर निकली होती है। आपको यह वायर है, यह मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके साथ में वायर है, दो कलर की होती है, एक तो होती है रेड की और होती है एक ब्लैक की। तो इसके जो दोनों कलर है वह अलग अलग प्रकार के दिए हैं, एक तो ब्लू कलर का, एक वाइट कलर का। ब्लू कलर वाला तो रेड कलर हो जाता है यानी कि प्लस का, और जो वाइट कलर का होता है माइनस का। हमारे पास यह 12 वोल्ट की Battery सामने रखी हुई है। इसके ऊपर दो निशान है, आप देख भी सकते हैं। एक तो है रेड कलर का, इस साइड आपको दिखाई दे रहा है, दूसरी साइड है ब्लैक कलर का। जो रेड कलर वाला होता है इसकी जगह पर हम जो ब्लू कलर वाली वायर है उसको हम इसके ऊपर लगा देते हैं। और जो दूसरी साइड है आप देखेंगे इसके ऊपर हम जो वाइट कलर वाला जो वायर है उसको हम इसके ऊपर लगा देते हैं। इसके ऊपर लगाने के बाद में ये जो पंखे का कनेक्शन यह हो गया है। Battery के जब हम वायर लगाते हैं तो करंट लगने का भी कोई दिक्कत नहीं होती, कोई डर नहीं रहता। पंखे के कनेक्शन 12 वोल्ट की Battery के साथ में करने के बाद में अब हम जो पंखे के ऊपर एक छोटा सा स्विच होता है उसको हम ऑन करेंगे। तो हम नज़दीक चलते हैं, इसका जो स्विच है इसको हम दबा देते हैं। ये स्विच है, हमने इसका दबा दिया है। अब ये पंखा चलना शुरू हो गया है, आप देख सकते हैं। इसकी जो साउंड वगैरह है वह भी आप चेक कर सकते हैं। डीसी वाला पंखा है, सीधा Battery से डायरेक्ट चल रहा है। यह पंखा एक स्पीड के ऊपर अभी चल रहा है। इस पंखे को दूसरी स्पीड के ऊपर भी हम करना चाहते हैं तो भी हम कर सकते हैं। तो अब हम दूसरी स्पीड के ऊपर इसका जो स्विच है उसको कर देते हैं। अब यह हमने दूसरे स्पीड के ऊपर इसका स्विच कर दिया है। अब इसकी जो स्पीड है वह ज़्यादा हो गई है, आप देख सकते हैं। इसको हवा देने की जो कैपेसिटी होती है वह इसकी ज़्यादा हो गई है। यह पंखा एक दो व्यक्तियों के लिए सबसे बेस्ट है। इस पंखे का उपयोग हम रूम्स के अंदर या किचन्स के अंदर भी करना चाहते हैं तो भी आसानी से कर सकते हैं। इस पंखे की स्पीड डिपेंड रहती है कि Battery कितनी चार्ज है। यदि Battery फुल चार्ज होगी तो इसकी स्पीड है एकदम फुल रहेगी। यदि Battery थोड़ी डाउन है तो इसकी स्पीड भी कम हो जाएगी। यदि इस पंखे की वायर गलती से प्लस वाली माइनस में और माइनस वाली प्लस में लग जाती है तो भी पंखे में कोई दिक्कत नहीं आती, पंखा उल्टा घूमना शुरू हो जाता है। यदि आपको यह लगे कि पंखा उल्टा घूम रहा है तो आप इसकी वायर को चेंज कर देंगे तो यह पंखा सीधा घूमना शुरू हो जाएगा। हमारे पास एक सामने एक इन्वर्टर Battery रखा हुआ है। यदि आप इस पंखे को इन्वर्टर वाली Battery से चलाना चाहते हैं तो भी आप चला सकते हैं। उसका जो करंट होता है वह 12 वोल्ट का होना चाहिए। आपको ध्यान रखना है इन्वर्टर के अंदर इसकी वायर नहीं लगानी, आपको सिर्फ जो Battery के ऊपर जो प्लस माइनस के निशान है उसके साथ में ही इसके जो कनेक्शन है वह करने हैं। यदि आपके पास 12 वोल्ट बिजली देने वाला कोई सोलर पैनल है तो आप उसके ऊपर भी इस पंखे को आसानी से चला सकते हैं। यदि सौर पैनल 12 वोल्ट से ज़्यादा बिजली देता है तो एक कंट्रोलर आता है जो कि 12 वोल्ट से ज़्यादा सौर पैनल की बिजली को लेकर 12 वोल्ट बिजली आउटपुट में देता है, तो आप कंट्रोलर को भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारे पास सौर पैनल वाला डीसी करंट वाला fratta fan बोल सकते हैं, या फिर हम इसको पेडेस्टल फैन बोलना चाहते हैं उसको बोल सकते हैं। मेन इसको हम स्टैंडिंग फैन ही बोलेंगे। इसको चलाने के लिए सिर्फ हमें डीसी 12 वोल्ट करंट की ही ज़रूरत होती है। इसको हम एसी करंट के ऊपर नहीं चला सकते। इस पंखे का जो बिजली का खर्च होता है ना के बराबर ही रहता है। आपका जो खर्चा होता है सिर्फ एक बार लगता है जब आप सौर ऊर्जा वाला पैनल खरीदते हैं, एक Battery खरीदते हैं, एक कंट्रोलर खरीदते हैं। उसके बाद में आप इस पंखे को उसके ऊपर डायरेक्ट चलाना चाहते हैं तो 12 वोल्ट सोलर पैनल होता है उससे चला सकते हैं, Battery से चलाना चाहते हैं तो Battery से चला सकते हैं। सौर ऊर्जा के द्वारा आप Battery को चार्जिंग कर सकते हैं। उसके बाद में रात को ही आप इस पंखे को चलाना चाहते हैं तो भी आप चला सकते हैं। यह पंखा हमने मार्केट से परचेज किया है।
पाँच सौ रुपये में हमें यह पंखा मार्केट से मिला है। तो दोस्तों, इस पंखे की कोई कंपनी वगैरह नहीं है। आप इसे मार्केट से ख़रीदना चाहते हैं तो आप 12 वोल्ट डीसी वाला पंखा कहकर मार्केट से आसानी से इसे खरीद सकते हैं। डीसी वाले पंखे की गारंटी वारंटी दुकानदार के द्वारा दी जाती है। जिस आप दुकान से इसे परचेज करेंगे उसी से आपको पता करना होता है कि इसकी जो गारंटी है वह कितने दिन की है, कितने साल की है। तो दोस्तों, आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें और साथ में ही अभी तक आपने बिजली की दुकान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें नई लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए।